हेलो गाइस वेलकम बैक टो अनदर वीडियो आज है दो आई प्यों की लिस्टिंग और वह भी बंपर आई प्यों है बहुत अच्छा लिस्टिंग यह आज होने वाला है दिखे सबसे पहले दिखा जाए तो दीपक कैमेक्स करके आई प्यों था उसका अज लिस्टिंग है आ और यह ओपन हो सकता है इस्टिमेत ओपन के लिस्टिंग लिस्टिंग हमें इसकी तो 93 परसंट दिखा रहिए आज के देट में तो अन्ड़र्ट परसंट से भी ऊपर open हो और दूसरा IPO की बात करें तो Amic Forging Limited या इसका GMP भी 100% से ऊपर चल रहा है 107% का लिस्टिंग है हमें इसमें देखने को मिल सकता है इसकी price में इनकी बात करें तो 127, 126 रूपीज यहां पर दिख रही है और देख सकते है ओपिन हो सकता है 239 रूपीज के आज पास तो कुछ भी हो सकता है अभी तो 9 बज़कर 34 मिनिट्स हुए है लेकिन 9 बज़कर 45 मिट्स के आज पास यह IPO ओपिन हो जाएगा फिर इसके बाद इसमें 10 बज़े ट्रेडिंग स्टार्ट हो जाएगी आप इसे बायो सहल कर सकते हैं इसमें भी अपर सरकीट लगने के चांसे बहुत ही ज्यादा है कुछ भी हो सकता है यह दोनों IPO हमें 100% और 100% से भी ऊपर का लिस्टिंग देखने को मिल सकता है इस IPO में अगर आपको लोट्मेंट मिल गया है तो समझो आपकी लोट्री लग गई है देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं आज इसका लिस्टिंग है तो देखते हैं कि 9 बज़ कर 45 मिंट्स क्याश पास कौन सी प्राइस पर यह दोनों IPO हमें लिस्ट होते हुए देखने को मिल जाएंगे देखिए आज यहाँ पर 9 बज़ कर 44 मिंट्स हो गया है और यहाँ पर अपर सरकी लगते हुए देखने को मिल गया है आप देख सकते हैं 90 परसंट का लिस्टिंग यहाँ पर बना के दिया है 113 रूपीज यहाँ पर बढ़ गया है तो इस IPO ने तो हमें यहाँ उसमें भी हमें देखने को मिल गया है इसका जिसे यहसाब से इसका जिएम पी चल रहा था उसी हिसाब से इसने रूपीज विस्टिंग इन हमें बना के दिया है तब देख सकते हैं अभी 10 बज़े इसकी ट्रेडिंग स्टार्ट हो जाएगी कुछ वक्त उसमें कोई बाहर करेगा कोई सेल करेगा उसकी वज़े से यहां पर अपर सर्कुट खुल भी सकता है लेकिन जिसे ही भी यह आईपियो लोट हुआ है उसमें बहुत अच्छा यहां पर मुनाफ़ा लेकिन लोवर सर्कुट में लोग इसी तरह आश जाते है तो यह समें आईपियो को सोज समझ कर ही हमेशा इंवेस्ट कीजिए तो अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और आपको आगे भी इसे नोलेजबल वीडियो से यह त थैंग यह सो भाव वाचि तो आफे तो ताम यह जाए और चीजिए टाम वीडियो वीडियो को सोज सुट कीजिए इसे नोलेगी होग वीडियो को